हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर एक मल्टी बैगर स्टॉक के बारे में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल में काफ़ी बड़ा वेटेज रखता है इंडिया में। जो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो सिस्टम होती है, मैनेजमेंट जो होता है व्हीकल के अंदर, कहाँ पर बैटरी आनी चाहिए, किस तरीके से सिस्टम रहना चाहिए, उसके बारे में एक्सेलेंट परफॉर्मेंस इंडिया में करने वाली कोई कंपनी होगी तो kpit technology है। और उसके आज क्वार्टर वन के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं। और मैं प्रूफ के साथ ये भी बता देता हूँ आपको कि इस कंपनी का जो बिजनेस स्ट्रक्चर है कितना यहाँ पर इम्पोर्टेंट है और किस तरीके से कंपनी यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के जो बिजनेस है उसके अंदर इन्वॉल्व हो रही है। देखिए, हर किसी कंपनी के पास यहाँ पर जो एडवांटेज नहीं होते हैं ऐसे, और जो एडवांटेज वाली कंपनी आपको मिल रही है मार्केट में उसका रिजल्ट देखिए, उसके बाद में आप डिसीजन लीजिए, आपको काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न मिल जाएंगे। केपीआई के रिजल्ट थोड़े यहाँ पर पोस्टपोन्ड हो गए थे और यहाँ पर आज हमें देखने को मिल रहे हैं। एक्चुअली तो ये 25 तारीख को ही लगने चाहिए थे, बट आज यहाँ पर आ गए हैं। तो मैं आपको इसके जो रिजल्ट की पूरी डिटेल है वो प्रेजेंट कर देता हूँ। ये सभी फिगर्स इन मिलियन में है। पहले यहाँ पर हम बात करेंगे कंपनी के जो नेट प्रॉफिट है उसी के बारे में, क्योंकि आपका वक्त भी बचे और बाकी की इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको बता सकूँ। देखिए, नेट प्रॉफिट इस कंपनी ने कमाया कितना, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले साल कंपनी ने जून महीने में 2021 जून महीना 602 मिलियन में वो बढ़कर 876 मिलियन हो चुका है। तो यहाँ पर ईयरली बेसिस पर पिछले साल 2021 के जून मंथ के जो रिजल्ट है उसको कंपेयर करें इस साल के 2022 के जून महीने के रिजल्ट से, तो कंपनी स्ट्रॉन्ग इंप्रूवमेंट कर कर दिखा रही है, क्योंकि इधर खाली 600 और इधर देखिए 876 मिलियन। तो आप समझ रहे हैं कि इस कंपनी ने तगड़ी ग्रोथ यहाँ पर ईयरली कर कर दिखाई है। और थोड़ा मैं आपको ये जो क्वार्टरली है वो भी दिखा देता हूँ, क्या है आपको पता तो चले। ये पीडीएफ का डाटा थोड़ा ज़्यादा फैला हुआ होता है, इसलिए थोड़ा जूम कर कर आपको बताना ज़रूरी है। और आप ये नंबर पर ही भरोसा रखना और समझ लेना। ये देखिए, ये क्वार्टर फोर के रिजल्ट है और ये क्वार्टर वन के, तो आपको नज़र आ जाएगा पिछले क्वार्टर में कंपनी ने 805 मिलियन कमाए थे और वो बढ़कर इस बार कितने हो गए 876 मिलियन। तो आउटस्टैंडिंग इधर भी ग्रोथ है। देखिए, ऐसा नहीं है कंपनी ने प्रॉफिट नहीं कमाया, कंपनी ने कंपैरिजन करा जाए तो कंपनी ईयरली भी एंड क्वार्टरली बेसिस पर भी स्ट्रांग है। ऐसा तो नहीं ना ये कंपनी लॉस में चले गई, ये बात आप पॉजिटिवली यहाँ पर ले सकते हैं। और सेम हमें अर्निंग पर शेयर में भी देखने को मिल जाता है वही चीज़, आपको यहाँ पर भी कंपनी जो परफॉर्मेंस है स्ट्रॉन्ग करते हुए नजर आएगी। पिछले साल 2.24 यहाँ पर इसका ईपीएस था और वो इम्प्रूव होकर देखिए 3.16 हो चुका है बहुत ही बढ़िया तरीके से। एंड कंपनी क्वार्टरली बेस पर बात करें, पिछले बार क्वार्टर में बोल तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट में मार्च महीने के दो हज़ार बाईस के। 2.92 था इसका ईपीएस अर्निंग पर शेयर, वो 3.16 हो चुका है इस क्वार्टर में। तो बढ़िया वाली ग्रोथ यहाँ पर kpit की देखने को मिली टेक्नोलॉजी की। अभी मैं आपको इसकी डिटेल बता देता हूँ कंपनी की। यहाँ पर आप kpit के बारे में देखिए, आपको पूरी तरीके से डिटेल पता चल जाएगी। ये कंपनी इतनी एक्सपर्ट है, देखिए ऑटोमेटिव जो सॉल्यूशन होते हैं, मोबिलिटी से रिलेटेड इकोसिस्टम जो होते हैं उसके अंदर काफ़ी स्ट्रॉन्ग वेटेज है इसका। आप यहाँ पर one of the best company कह सकते हैं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर वेटेज देती है। आपको यहाँ पर इसके बारे में सभी डिटेल्स इनकी वेबसाइट पर मिल जाएगी। आप इनके सॉल्यूशन वगैरह पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए व्हीकल के बारे में और भी यहाँ पर इंजीनियरिंग जो होती है क्या है, आपको यहाँ पर सर्च कर कर देखना पड़ेगा इनकी वेबसाइट पर, पॉइंट टू पॉइंट सभी यहाँ पर बताया जाता है। इंजीनियरिंग रहने दो, सॉल्यूशन वगैरह रहने दो, और भी जो मैनेजमेंट होता है, डिज़ाइन वगैरह, ये सब कुछ इनके पास प्रोवाइड किया जाता है। स्मार्ट जो हार्टनेस होते हैं, ऐसे काफ़ी कुछ पॉइंट जो होते हैं देखिए गाड़ी में, जो सब कुछ इनके पास अवेलेबल करा कर दिए जाते हैं। सॉल्यूशन के बारे में ये कंपनी बहुत स्ट्रांग है। एक तो यहाँ पर इसके पास जो ऑटोमेटिव जो भी यहाँ पर सिस्टम्स होते हैं व्हीकल के अंदर, वो सब कुछ बहुत अच्छा प्रोवाइड किया जाता है। और यहाँ पर इसका जो आज का प्रॉफिट है कितना अच्छा ग्रोथ कर कर दिखाया परसेंटेज वाइज, वो भी मैं आपको बताता हूँ। क्यों? क्योंकि देखिए आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि kpit company कितना अच्छे तरीके से नेट प्रॉफिट जनरेट कर पा रही है और इसका यहाँ पर जो प्रॉफिट वगैरह है काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से यहाँ पर कंपनी तरफ से प्रेजेंट किया जा रहा है। एक तो इसके जो अभी रिजल्ट है उसके अंदर आप 23% से रेवेन्यू में ग्रोथ देख सकते हैं और नेट प्रॉफिट में 41% से है। यही तो बात है देखिए kpit इस कंपनी की। और अभी यहाँ पर स्टॉक चल रहा है 523 पर, 52 हाई इसका 800 का है। अभी आप यहाँ पर देखेंगे तो 20%, करीब 20% के करेक्शन में आपके लिए अवेलेबल, तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। कंपनी कोई यहाँ पर बहुत ही पुरानी नहीं है। इसका चार्ट पैटर्न देखिए 2019 में आई थी, कितना 108 रुपये से है। आज कहाँ पर है आप भी देख सकते हो और, और भी कहाँ पर जाएगी वो भी आपको आने वाला समय इसके अंदर बता देगा। तो इसलिए आप यहाँ पर इसमें निवेश कर सकते हैं। Thank you so much.